Back to options for tomorrow big time frame analysis video में सभी लोगों का स्वागत है। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि ये वीडियो आपसे आगे कभी भी मिस ना हो। फिलहाल आपके सामने भी फिलहाल जो हमने चार्ट ओपन किया हुआ है ये 15 मिनट का निफ्टी का चार्ट है। यहाँ पर हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर एक बार निफ्टी के चार्ट को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे, फिर इसके बाद हम इसको वन वीक का चार्ट एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। न्यू ईयर, सभी लोगों को एक बार फिर से हैप्पी न्यू ईयर 2024 के लिए। और न्यू ईयर पे बहुत सारे सरप्राइजेस आप लोगों के लिए हैं, एक दो दिन में बहुत सारी चीज़ें आने वाली हैं, तो I hope वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपको ज़रूर हेल्प करे फर्दर नेक्स्ट ईयर के लिए। आ, फिलहाल न्यू वीक की हम इसलिए बात कर रहे हैं, वीक के एनालिसिस इसलिए बात कर रहे हैं जैसे कि हम एक दो तीन आगे के कुछ स्टेप अगर हम थोड़ा सा भी एनालाइज कर सकें तो शायद हम पूरे मंथ का एक मूव या थोड़ा सा ट्रेंड जो है मार्केट का पता करने की कोशिश करना चाहेंगे। फिफ्टीन मिनट और one week Nifty bank Nifty दोनों को। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। शुरू करते हैं आज का आंसर। फिलहाल फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे सबसे लास्ट मोमेंट पे आज हमने देखा मार्केट में बहुत बड़ा फॉल दिखाई दिया। तो लास्ट के थर्टी मिनट्स में जो एक बड़ा फॉल दिखा वो रीजन रहा जो फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में हम देख रहे थे, काफी देर से मार्केट एक पॉज मोड में था। और आप देखिए एक रेजिस्टेंस जोन जो मार्केट ने ऑल टाइम हाई बना रखा था, ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं उसी किसी लेवल पर से मार्केट ने एक रेजिस्टेंस दिखाने की कोशिश की। एक बहुत अच्छा पैटर्न जो है, एक बहुत अच्छा रेंज, आपको हमेशा याद है मैंने अक्सर बोला कि जब कब मार्केट रेंज में रहता है तो उसके बाद हमें एक अच्छा मूवमेंट मिलने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि रेंज का कहीं ना कहीं ब्रेकआउट बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से हम वेट करते हैं कि एक अच्छा हमें ब्रेकआउट मिल जाए किसी एक पर्टिकुलर रेंज का। तो अगर हम रेंज की बात करें तो फिलहाल निफ्टी में कुछ एक ये रेंज है, जिस रेंज के बीच में फिफ्टीन मिनट्स पे टाइम फ्रेम पे एक रेंज है, तो थोड़ा सा यहाँ पे छोटा दिखेगा, फाइव मिनट्स में लगाएंगे तो थोड़ा सा बड़ा मूवमेंट हो सकता है। तो ये जो रेंज है इसका मैं यहाँ पर ब्रेकआउट दिखा, बट ये एक रेजिस्टेंस फॉल था 850 पे हमने ऑप्शन चेन में भी देखा मॉर्निंग में कि 850 दोपहर में देखा हमने, यहाँ पे कॉल राइटिंग भी थी, थोड़ा सा रेजिस्टेंस था, मार्केट ने यहाँ से फॉल ले लिया। अब बात करने वाले हैं आगे वाले सिनेरियोज की कि मार्केट ऑलमोस्ट इस रेंज की बात करें तो एक इस रेंज के सपोर्ट जोन पे आज क्लोज हुआ है, और ये सपोर्ट जोन क्या मार्केट को सपोर्ट देता है या नहीं देता है, ये बात आती है सीधे सीधे 21,700 के प्रीमियम पे, 700 के लेवल पर। तो कल मॉर्निंग के ऑप्शन चेन में सबसे पहले नजर हमें 21,700 पर रखना है, चाहे मार्केट इससे ऊपर ओपन हो चाहे इससे मार्केट नीचे ओपन हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेन इंपॉर्टेंट लेवल जो है कल 20,107 रहेगा, क्योंकि अगर 21,700 के ऊपर मार्केट खुलता है तो कोशिश ज्यादातर रहेगी कि इस पे आपको पुट राइटिंग बढ़ती हुई दिखे। जो 21,700 को पुट राइटिंग होगी तो ऑब्वियस बात है सपोर्ट बनाने की कोशिश करेंगे। अगर मार्केट 20,700 से नीचे ही ओपन होती है, जो आज क्लोज भी हुई, तो कोशिश पूरी रहेगी कि आपको 21,700 पे कॉल और राइटिंग बढ़ती हुई दिखे, तो मार्केट में ये रेजिस्टेंस बनेगा। और अगर ये रेजिस्टेंस बनता है 21,700 तो नेक्स्ट सपोर्ट सीधे सीधे 590 के लेवल के आसपास दिख रहे हैं, 21,590। दिस मीन्स कि सपोर्ट 600 पे दिख, दिख सकता है और उसके बाद बात करें तो 500 के लेवल से जो 496 का यहाँ पे लेवल, ये लेवल आप भी चाहें तो मार्क कर सकते हैं। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको हेल्प कर सकते हैं कुछ सपोर्ट और रेजिस्टेंस के हिसाब से, प्राइस एक्शन के हिसाब से अगर आप चाहें तो इन लेवल्स को मार्क कर सकते हैं जो आपको हेल्प कर सकते हैं। तो फिलहाल ये पॉसिबल चांसेस जरूर रखिएगा। और फिलहाल ऊपर की बात करूं तो मैं 21,800, और अगर मार्केट बीच में ओपन हो जाता है किसी भी दो लेवल के, तो कोशिश करें कि वेट करने का बहुत सही तरीका। अगर आप 21,000 लेट्स एज्यूम कि वो 21,750 पे मार्केट खुलता है, गैप अप होता है 750, या फिर अगर गैप डाउन में एज्यूम कर रहे हैं तो मान लेते हैं 650। अगर इसी किसी रेंज में ओपन होता है तो हमें थोड़ा सा वेट करना होगा कि मार्केट पहले किस तरफ का मूवमेंट ले रहा है, क्या मार्केट पहले रेजिस्टेंस की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। अगर मानते हैं यहाँ पर कि मार्केट थोड़ा सा गैप डाउन लेता है, प्रोबेबली थोड़े से चांस लग रहे हैं गैप डाउन के, लेट्स सी क्या होता है क्या नहीं। 650 मान लेते ओपन होते हैं, 650 के बाद मार्केट अगर तुरंत फॉल लेता है, थोड़ा सा मुश्किल है वैसे इतना बड़ा फॉल लेना, अगर तुरंत फॉल लेता है तो खतरा बढ़ जाएगा क्योंकि फिर एक तगड़ा रिवर्सल आने के चांसेस बन सकते हैं 21,500 के आसपास। और अगर गैप डाउन खुलने के बाद छोटी छोटी कैंडल बनाकर मार्केट अगर अप साइड जाने की कोशिश करता है, अपसाइड मींस 700 की तरफ मूव करने की कोशिश करता है, और उधर हम ऑप्शन चेन में मॉर्निंग की वीडियो में देख रहे हैं कि 700 पर एक अच्छी खासी कॉल राइटिंग हो रही है, तो फिर आपको 710, 720 या फिर 695 इस रेंज में मार्केट फिर से एक रिवर्सल देने की कोशिश करेगी। और इससे क्या हमें पॉजिटिव पॉइंट मिलेगा कि आरएसआई भी हमारा गैप डाउन मिलेगा तो आरएसआई थोड़ा सा नीचे चला जाएगा और थोड़ा सा मूवमेंट ऊपर लेने के लिए आरएसआई को 40 पर से एक रिजेक्शन लेने में भी मदद मिल जाएगी। So this is Nifty for 15 minutes. और एक सपोर्ट लाइन जो बननी दिखी मुझे तो मैंने ड्रॉ कर दी है कुछ इस तरीके से, आप चाहें 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ड्रॉ कर सकते हैं। और फिलहाल ये एक रेंज बाउंड सिचुएशन रहा जो अभी बना हुआ है, तो ये रेंज का ब्रेकआउट मिलता है, तो गैप डाउन रहा तो वो एक ब्रेकआउट कंसीडर होगा, तो उसका एक रीटेस्ट भी हम इसको, तीसरा पॉइंट ये भी हो सकता है कि गैप डाउन रहा तो थोड़ा सा मूवमेंट लेके इसको रीटेस्ट भी कर सकता है इस वाले लेवल को, और फिर हमें एक फॉल कहीं एक्सपेक्टेड हुआ अगर यहां पर 21,700 पर कॉल राइटिंग हमें ऑप्शन चेन में दिखी, जो इसको एक रेजिस्टेंस बना सकता है। Then these are all possible ways. बाकी सुबह ऑप्शन चेन हम कर ही लेंगे, अगर रेंज बाउंड सिचुएशन का रहा तो वो भी क्लियर हो जाएगा। जैसे आज मॉर्निंग में हमने क्लियर कर लिया था कि मार्केट एक रेंज बाउंड सिचुएशन में अभी फिलहाल है जो नंबर्स बोल रहे हैं, और आपको शुरुआत में मार्केट एक रेंज बाउंड सिचुएशन में दिखाई भी दी। इस बात पर आप वीडियो लाइक भी कर सकते हैं। nifty 50 को वन वीक का चार्ट यहाँ पर लगाया मैंने और एक चैनल जो बनने की कोशिश कर रहा था वो मैंने यहाँ ड्रॉ किया है। और इस चैनल के एक सपोर्ट रेंज की बात करें, यहाँ पर एक सपोर्ट रेंज, यहाँ पर एक सपोर्ट रेंज। तो फिलहाल मार्केट ने काफी अच्छी तरीके से इस सपोर्ट रेंज को निभाया है। निभाने की बात करें साथ के साथ सपोर्ट के साथ, तो रेजिस्टेंस पे गौर करना चाहिए हमें, क्योंकि रेजिस्टेंस यहाँ भी निभाया, यहाँ भी निभाया और यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस रहा। अब फिर से मार्केट में एक रेजिस्टेंस का नंबर आने वाला है, लेकिन क्या हमेशा मार्केट ऐसे ही चलता रहेगा, इसकी भी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि हमें इसका ब्रेकआउट भी देखने को मिल सकता है। मार्केट एक अच्छा बुलिश फॉर्म लेना चाहेगा तो मार्केट फिर इस रेंज का एक हमें ब्रेकआउट देने की कोशिश करेगा। ऐसा तो कहीं नहीं लिखा कि नहीं हमेशा मार्केट ऐसे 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 करके चलता चला जाएगा, नहीं, मार्केट यहाँ पर हमें इसका ब्रेकआउट भी दे सकता है और ब्रेकआउट के बाद एक छोटा रिटेस्ट लेके कुछ इस तरीके के मूवमेंट भी देखने मिलता है। बट वीकली चार्ट है, ध्यान रखिएगा, एक हफ्ते का पूरा एक कैंडल है और उस कैंडल के हिसाब से देखें अगर हम आरएसआई को गौर करने की कोशिश करें, प्राइस के मूवमेंट को गौर करें और आरएसआई के मूवमेंट को गौर करें, तो आरएसआई आपको कहां पे दिख रहा है आप देख लीजिए। जब जब आरएसआई यहां आया है इन किसी लेवल्स पर, जो कि अभी ऑलरेडी बहुत हाई है, पुराने लेवल से भी ऊपर है, तो उसके बाद हमें कुछ फॉल्स ही देखने को मिले हैं हाई आरएसआई पर। अभी फिलहाल आरएसआई पिछले कुछ दिनों के अगर हम डेट के हिसाब से कंपेयर करें, आप हाई पीक्स देख लीजिए और आरएसआई के पीक्स देख लीजिए, आपको आइडिया लग जाएगा। कुछ यहां पर सिनेरियोज दिखे हैं लास्ट के मार्केट में, जो बहुत हाई सिनेरियो रहा वहां से मार्केट ने एक फॉल ही लिया है, ऑलमोस्ट एक तगड़ा फॉल वीक काफी अच्छा दो तीन महीने, और उसके बाद अब फिर मार्केट ऑलमोस्ट उसी एक पीक पे कहीं नजर आ रहा है। थोड़े बहुत चांसेस हो सकते हैं कुछ, लेकिन फिर उसके बाद कुछ हमें फॉल के नजरिए जरूर देखने को मिल सकते हैं। तो फिलहाल हो सकता है इस मंथ मार्केट यहीं कहीं पॉज भी ले ले, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि आरएसआई के पास थोड़ा बहुत तो जगह है अभी भी रूम बनाने के लिए। बट let's see, अगर एक बड़ा फॉल मिल जाता है किसी भी दिन तो शायद हमें फिर से इस तरीके के कुछ मूवमेंट्स देखने को मिल सकते हैं। फिलहाल ये हो गया वीकली, तो मींस अभी हम वीक के हिसाब से देखें तो मार्केट एक ऊपर वाले मोड में घूम रहा है, रेजिस्टेंस वाले मोड में घूम रहा है। क्योंकि साफ देख रहे हैं ना आप, यहाँ पे एक सपोर्ट मोड, यहाँ पे एक सपोर्ट मोड, यहाँ पर एक सपोर्ट मोड, यहाँ पर भी इसका सपोर्ट मोड, यहाँ एक छोटा सपोर्ट मोड, यहाँ पर भी एक छोटा सपोर्ट मोड, यहाँ पर भी ऑलमोस्ट एक छोटा सा सपोर्ट मोड यहाँ बनकर ऊपर गया। तो अभी हम कहाँ हैं? प्रोबेबली जो ज्यादातर चांसेस दिख रहे हैं वो resistance zone, resistance zone, resistance zone और अगेन एक एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस जोन। आरएसआई के बिहाफ पे देखें, चैनल के बिहाफ पे देखें, रेजिस्टेंस लाइन के बिहाफ पे देखें, हर जगह हम एक रेजिस्टेंस जोन के अंदर दिख रहे हैं। और लेट्स सी ये रेजिस्टेंस कब तक सस्टेन करता है, कब इसका हमें ब्रेकआउट मिलता है। सो, दूसरी बात एक और, अगर हम ट्रेंड लाइन बनाने की कोशिश करें कुछ इस तरीके से, तो वो शायद अभी फिलहाल तो कुछ ऐसा नहीं है, उसका ब्रेकआउट हमें ऑलरेडी मिल चुका है। तो फिलहाल this is it for the weekly analysis of Nifty, अब चलते हैं Bank Nifty की तरफ और Bank Nifty में 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे कुछ इस तरीके से एक पैटर्न बनता हुआ नजर आया, जिसको मैंने ड्रॉ कर लिया। आप चाहें तो ड्रॉ कर सकते हैं, काफी लंबा पैटर्न है। अगेन एक चैनल दिख रहा है हमें और इस चैनल के हिसाब से देखें तो मार्केट ने यहाँ पर भी एक छोटा रेंज बनाया था, उस रेंज का हमें ब्रेकआउट मिला मार्केट ने और एक रेजिस्टेंस जोन से फिर से एक ड्रॉप लिया। ये ड्रॉप अभी जो ड्रॉप मिला है वो इतने बड़े बड़े कैंडल्स का ड्रॉप मिला है जो थोड़ा सा एक कंटिन्यूएशन हमें ड्रॉप का दिखा सकता है। तो अगेन अगर हमें गैप डाउन मिल जाता है और इस चैनल का हमें सपोर्ट लाइन ब्रेक हो जाता है तो शायद फिर हमें नीचे आरएसआई कुछ इस तरीके से जब तक 40 के नीचे रहे तो कुछ एक डाउन मूवमेंट शायद देखने को मिले। और अगर सपोर्ट लेना भी हुआ मार्केट को तो फिलहाल मार्केट के पास एक सपोर्ट लेवल नीचे है, जो अगर इस तरीके से हम कंपेयर करें तो 48,000 के आसपास के लेवल्स पर सपोर्ट दिखाई दे रहा है, अच्छा खासा सपोर्ट। तो अगेन मार्केट अगर गैप डाउन लेता है, अगर छोटे पॉइंट से गैप डाउन लेता है Bank Nifty और 48,000 के आसपास कहीं भी ओपन होता हुआ नजर आता है तो थोड़ा सा वेट जरूर करिएगा कि इस पर थोड़े से नंबर बढ़ें, क्योंकि कल थोड़े से बड़े बढ़ते हुए नंबर दिखाई देंगे Bank Nifty में, क्योंकि बरसों Bank Nifty की एक्सपायरी है तो ऑब्वियसली सेलर्स कल से ही कुछ ना कुछ प्लान करना शुरू कर देंगे। तो बड़े नंबर्स वेट कर लीजिएगा 48,000 के आसपास। 48,000 पर कॉल राइटिंग हो रही है या पुट राइटिंग हो रही है, वेट कर ले। अगर कॉल राइटिंग हो रही है तो फिर पुट में चांस मिल सकता है, पुट राइटिंग हो रही है तो कॉल में चांस मिल सकता है। और अगर दोनों में नंबर और चेंज इन वाई में अगर लगभग सिमिलर दिखे तो थोड़ा सा हमें फिर यहाँ पे एक साइडवेज मूवमेंट का मौका मिलेगा। फिर आगे चलकर सेकंड हाफ के ऑप्शन में देखेंगे अगर कोई चेंज आता है बड़ा तो फिर बड़े चांसेस देखने मिलते हैं। फिलहाल 21,700 Nifty के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कल के लिए और 48,000 कल के लिए एक important strike price. Bank Nifty को वीकली एनालिसिस के लिए जो चार्ट बना है तो एक बहुत अच्छा पैटर्न यहां पर बनता हुआ दिखा है। थोड़ा सा अगर हम माने कि ब्रेकआउट है, वैसे इतना कोई खास ब्रेकआउट नहीं है, वीकली एनालिसिस का चार्ट है तो खैर कैंडल भी टाइम ले सकती है और यहाँ से रिवर्सल भी आ सकता है, ऐसा भी नहीं क्योंकि बहुत बड़ा ब्रेकआउट है। तो फिलहाल यहाँ पर भी देखें तो अभी कंसीडर इसको एक रेजिस्टेंस जोन में ही करेंगे, क्योंकि हम यहाँ भी रेजिस्टेंस रहा, यहाँ भी रेजिस्टेंस रहा, यहाँ भी रेजिस्टेंस रहा, यहाँ पे भी रेजिस्टेंस रहा, नीचे से बार बार सपोर्ट मिलता रहा हमें। तो ऊपर से भी थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर मिल रहा है, नीचे से भी सेलिंग और बाइंग प्रेशर दोनों मिल रहे हैं। अगर ये ऐसे रहता तो ऊपर से हमें सेलिंग प्रेशर नहीं दिखता और नीचे से सेलिंग प्रेशर खत्म होता हुआ दिखता। जो हम हमने आज Nifty में पैटर्न देखा भी बनता हुआ फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे, तो इसका ब्रेकआउट मिलता तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते ऊपर जाने के। बट फिलहाल हमें यहाँ पर भी लोअर पॉइंट्स बनते हुए दिख रहे हैं। ये अगर ऐसे होते या फिर ये इस तरीके से होते, हायर पॉइंट्स ही होते तो अगेन हम ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करते। बट यहां से भी सेलिंग प्रेशर दिख रहा है, यहां से सेलिंग और बाइंग दोनों दिख रहे हैं, तो चांसेस थोड़े बहुत रेजिस्टेंस के हो सकते हैं, मान के चल सकते हैं। और साथ ही साथ अगर हम आरएसआई को भी देखें तो आरएसआई भी थोड़ा सा मूड जो है नीचे की तरफ बनाने की कोशिश हल्का सा कर रहा है। अगर बात करें Bank Nifty के वीकली एनालिसिस के लिए। तो let's get ready for tomorrow. I hope आप सभी लोगों को कुछ ना कुछ एक, अगर कुछ भी नहीं पूरी वीडियो में पता चला होगा तो भी कुछ पैटर्न्स जरूर समझ में आए होंगे। और इस तरीके के ढेर सारे पैटर्न्स मैंने सारे एक कॉम्बो कोर्स में कंप्लीट डिटेल्ड वे में एक्सप्लेन करके रखे हुए हैं। जो लोग जानते हैं बहुत अच्छी बात है, जिनके पास है स्टडी करते रहिए, जो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं बहुत अच्छी बात, जो लोग नहीं जानते वेबसाइट पर जा सकते हैं आप तुरंत। और ये ऑफर हैप्पी न्यू ईयर वाला सभी लोगों के लिए, कुछ लोगों को रिक्वेस्ट आई सर न्यू ईयर पे ऑफर, न्यू ईयर पे ऑफर, तो 2499 में पूरी वीडियोस डाउनलोड कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। ये सारे टॉपिक्स इस वीडियो में पूरे बंडल में कवर्ड हैं। इसमें कुछ स्ट्रैटेजीज भी हैं, trading psychologies, indicators, chart reading, technical analysis, option Greeks, secret strategies और trading setup, 17 type of patterns and all, सब कुछ है इसमें। तो अगर आप चाहें, अगर ये सब कुछ आपको आता है तो कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप को लग रहा है कि नहीं मेरे को रिवाइज करने की ज़रूरत है या ये मेरी बिल्कुल बिगनिंग है और ये सारी चीज़ें बिगनर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, बाकी आपको लगता है कि मुझे ज़रूरत है इन सारी चीज़ों की जो डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा, तो फिर आप ज़रूर जा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वेबसाइट का, और इस पर आप जैसे इस बटन पे क्लिक करेंगे, कॉम्बो कोर्स ऑफर में डाउनलोड करने के लिए इस बटन पे क्लिक करिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा, जहां पे आप सिंपल अपनी ईमेल आईडी और फोन नंबर डाल के पे बटन पर क्लिक करेंगे तो सारे पेमेंट के ऑप्शन आपको एक लिस्ट में मिल जाएंगे। कोई सा भी ऑप्शन आप सेलेक्ट करके पेमेंट करेंगे, जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुल होगा 3.5 जीबी की फाइल डाउनलोड होगी। ध्यान रखिएगा 3.5 जीबी की फाइल, जिप फाइल पूरी डाउनलोड करिएगा, उसे आप एक्सट्रैक्ट करेंगे तो एक फोल्डर के अंदर सारी आपको वीडियोस मिल जाएंगी। कोई भी प्रॉब्लम हो कोर्स को डाउनलोड करने में या Telegram ज्वाइन करने में कुछ भी, तो फिर आप मुझे इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। और जो लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ ध्यान रखिएगा, मेरा कोई भी ऐसा पेड ग्रुप या पेड चैनल में टिप्स वगैरह नहीं देता हूं, तो प्लीज़ फ्रॉड से बचिएगा, किसी भी ऐसे फ्रॉड चैनल में मत फंस जाइएगा। बहुत सारे फ्रॉड चैनल्स हैं। या अगर आपको Telegram ज्वाइन करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उसी से ज्वाइन करें, बाकी और किसी ग्रुप में मत ज्वाइन करिएगा। अगर उससे भी नहीं ज्वाइन होता है, कोई भी कंफ्यूजन होता है, तो इस नंबर पर मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। So thank you very much guys, keep supporting, like जरूर करें वीडियो को, कमेंट करके बताइएगा आपकी क्या पोजीशन है कल के लिए और आपको क्या लगता है, क्या सजेशन है। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.